हेलो फ्रेंड्स आयू वेदान मेडिसन चैनल में आप सभी का बहुत पहुत सुआगत है फ्रेंड्स अकसर हम अपनी जिन्दिगे में देखते हैं जब हम किसी से बात करते हैं तो उसका ध्यान हमारे चेहरे पर ज्यादा होता है एक सुन्दा चेहरा हमें बहुत ज़दा अट्रेक्ट करता है वहीं पर अगर आपके चेहरे का रंग काला पन या सावला पन होता है तो लोग आपसे जल्दी अट्रेक्ट नहीं हो पाते हैं ऐसे में दोस्तों हमें अपने चेहरे को बहतर बनाने का पयास करना चाहिए हमें वो सभी परका के तरीके बनाने चाहिए जैसे कि हमारा चेहरा बहुत ज़्यादा सुन्दर बन सकता है अगर आप अपने चेहरे को सुन्दर बनाना चाहते हैं जिससे हम अपनी जिंदगी को बहुत ज़्यदा खुसाल बना सकते हैं फ्रेंड्स अगर आप अपने चेहरे के कालेपन और सावलेपन को दूर करना चाहते हैं तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेल उपाय बताता हूँ जो पूरी तरह से रामवान है और आपके चेहरे को सुन्दर बनाने में मदद करेगा दोस्तो आज के समय में सुन्दर बनाने के लिए बहुत सारे लोग मेक अप का सहरा लेते हैं जो कि दोस्तों उनको ज़्यादा तो फायता नहीं देता है लेकिन बाद में उनके चेहरे के उपर दाग दप्पे होने शुरू हो जाते हैं जिनसे के उन्हें पहुँच ज़ता दिक्कते आने लगती है अगर दोस्तो आप नेचुरल तरीके से अपने चेहरे को बहतर बनाना चाहते हैं तो आज का घरे लूपाई सिर्फ आपके लिए है चलिए दोस्तो जानते हैं क्या है वो घरे लूपाई और आपको इसका इस्तिमल किस तरह से करना चाहिए दोस्तो अगर आप नितवचा को गोरा बनाना चाहते हैं तो आज मैं आपको एक घरे लोपाई के बारे में बता रहा हूँ उसके लिए दोस्तों आपको जरूत पड़ेगी आलू की दोस्तों आपने आलू का नाम तो सुना होगा यह एक प्राकरतिक सिकिन बिलिचिंग एजेंट होता है जो कि डाक सिकिन या फिर काले दपो को हलका करने में मदद करता है या तबचा को गोरा बनाता है और सिकिन के काले पन को दूर करने के लिए आप आलू फेस पैक का इस्तिमाल कर सकते हैं चली दोस्तों मैं आपको तरीका बता देता हूँ आपको किस तरीके से आलू का इस्तिमाल करना है जो कि आपके चहरे पर चार चांद लगा देगा सबसे पहले तो दोस्तो तरीका जान लेते हैं इसके लिए दोस्तो आपको चाहिए आदा कटा हुआ आलू इसको आपको अची परकासे पीस कर इसके अंदर आपको एक चमच नीवु का रस और लगबल लगबल 1x4 चमच आपको दूद मिलाना है इसको आपको अच्छी प्रकास से मिलाकर एक पेश्ट तयार करना है और इसके बाद आपको अपने सिकिन पर इसे अपलाई करना है 20-30 मिनट तक इसको आपको लगा रहे कर छोड़ देना है दोस्तो जब 20-30 मिनट हो जाएं तब यह पूरी तया से सूख जाएगा सूखने के बाद आप इसे गुनगुने पानी या ठंडे पानी से अपने चेहरे को दो सकते हैं इस तरीके से दोस्तो आपको एक सब्ता में 2-3 बार इस उपाय को करना है इस उपाय को अपना कर आपके चेहरे पर रंग गताती है चेहरा बहुत ज़्यदा चमकदार बनता है और ब्लैक सिकिन और काले दपो के पावलम हमेशा के लिए खतम हो जाती है फ्रेंड्स यह थी हमारी आज की वीडियो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी है इसलिए दोस्तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्काइब करें बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नॉटिफिकेशन आप सभी को मिल सके